हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से मेरी नई वीडियो में। तो दोस्तों, आज मेरे पास है realme का नाइन फाइव जी मोबाइल। इसकी डिस्प्ले आगे से हटी हुई है, तो इसकी डिस्प्ले हम लगाएंगे। तो नई डिस्प्ले लगानी हो या यही डिस्प्ले हटा के दोबारा से लगानी हो, दोनों का प्रोसीजर सेम रहेगा। इसकी डिस्प्ले का पत्ता पीछे से चिपका हुआ है, अगर ये चिपका हुआ नहीं होता तो हम इसको आगे से ही फ्रेम को साफ़ करके और डिस्प्ले चिपका देते हैं। लेकिन अभी हम इसमें कोई रिस्क नहीं लेंगे, कभी डिस्प्ले ख़राब होने का भी डर है। अगर हमने इसको बाहर की तरफ खींच के और फिर लगाने की कोशिश की, इसलिए हम इसको जो ये बैक पैनल है इसको हटाएंगे। तो बैक पैनल हटाने के लिए हम इसको थोड़ा सा हीटअप कर लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत। अब जब मैंने इसके बैक पैनल हटाने की कोशिश की तो आप देख रहे होंगे साथ ही साथ इसका पेंट भी ख़राब होना शुरू हो गया। तो इसका जो बैक पैनल है वो बहुत ही घटिया क्वालिटी का है और मुझे अंदाज़ा हो गया था कि इसमें मैंने ज़्यादा कोशिश की तो इसका पेंट ज़्यादा ख़राब हो सकता है, इसलिए मैंने कस्टमर को पहले ही बोल दिया था कि आपके बैक पैनल का पेंट ख़राब हो सकता है। Realme eight S five G और ये नाइन फाइव जी का प्रोसीजर सेम है, लेकिन जो एट एस फाइव जी की बैक पैनल है वो बहुत मतलब सही क्वालिटी का है, उसमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं आती। तो इसमें रिस्क कम लेने के लिए मैंने कोशिश की मैं इसको पहले वो नाखून से इसको थोड़ा सा ओपन करूँ, इसको नाखून से ही खोलने की कोशिश कर रहा हूँ। मोबाइल कई खोलें लेकिन इस क्वालिटी का पैनल मैंने पहली बार देखा है। जो ग्लास बैक होते हैं उनमें टूटने का ख़तरा रहता है, लेकिन ये वाले में इस तरह के मोबाइल जो भी हैं उनमें जो ये पेंट उतर रहा है ये ज़्यादा अच्छा नहीं है। ये कैमरे के चारों तरफ भी इसमें ग्लू लगी रहती है, तो इसको थोड़ा सा एक बार और हीटअप कर लेंगे।
इस पैनल का ब्रेक होने का तो ख़तरा नहीं है, लेकिन जो पेंट उतर रहा है वो सही नहीं है। पता नहीं इतनी घटिया क्वालिटी का पैनल इन्होंने क्यों बनाया है। और ये ओरिजिनल पैनल है। आपने और भी कई वीडियो देखी होंगी, उसमें शायद realme 9 5G की बहुत कम है, क्योंकि इसका जो बैक पैनल का पेंट उतरता है वो शायद लोग दिखाना नहीं चाहते। तो चलिए अब इसके बैक में जो मदरबोर्ड का बैक कवर है उसके पेज खोल लेते हैं। कुछ पेज इसके वो ग्लू के नीचे भी हो सकते हैं, तो इसलिए आप थोड़ा सा ध्यान से उन्हें खोल लीजिए, ग्लू को हटा के पेज खोल लीजिए। अब एक पेज जो है जो वो इसके जो कैमरे का लेंस है उसके नीचे है, तो इसके लिए हमें ये कैमरे का लेंस हटाना पड़ेगा। और हटाने के लिए हम इसको थोड़ा सा हीटअप कर लेते हैं, क्योंकि ये अच्छा खासा चिपका हुआ होता है। बहुत ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाएंगे, धीरे धीरे करके कोशिश करेंगे इसको खोलने के लिए, क्योंकि अगर एकदम से खोला तो हो सकता है लेंस का जो ये ग्लास है ये ब्रेक हो जाए। धीरे धीरे ये देखिए इसका ग्लास हट गया। और इसके नीचे आप देख रहे होंगे ये एक पेज, ये पेज भी खोलना है। अब इसके बाद इसके नीचे की तरफ जो पेज लग रहे हैं उन सब सभी पेचों को हम खोलेंगे।
इसके बाद हम इसकी सिम ट्रे निकाल लेते हैं। सिम ट्रे निकालने के बाद हम इसका फ्रेम का जो कवर है वो हटाते हैं। यहाँ पे फिंगरप्रिंट भी लगा हुआ है, इसलिए थोड़ा ध्यान से इसको खोलना है। ऐसा नहीं है कि इसको हटाने के बाद एकदम से मतलब खींच तो इसको हटाना है, बड़े आराम से इसको हटाना है। देखिए फिंगरप्रिंट लग रहा है तो सबसे पहले हम इस फिंगरप्रिंट के कनेक्टर को हटाते हैं। इसके बाद बैटरी का कनेक्टर हटाएंगे और बैटरी को बाहर निकालेंगे। बैटरी में को निकालने के लिए थोड़ा सा तो ज़ोर लगाना पड़ेगा क्योंकि चिपकी हुई होती है। और इसे बाहर निकालने के बाद यदि ये थोड़ी बहुत टेढ़ी भी हो जाती है तो कोई दिक्कत नहीं है, उसे बैटरी को आप हाथ से दबा के सीधा कर लीजिए। अब जो बैटरी के नीचे पन्नी है उसे हम हटा लेते हैं। काफ़ी सारे लोग इस पन्नी को ऐसे ही खींच देते हैं और हटा के फेंक देते हैं, लेकिन अगर ये लगी रहे तो ज़्यादा अच्छा है। अब हम ये डिस्प्ले का पत्ता हटा लेते हैं। और ये डिस्प्ले बाहर आ गई। यदि ये डिस्प्ले चिपकी हुई होती तो हम इसे हीटअप करके हटाते।
तो अब इसके फ्रेम पर जितनी भी ग्लू लग रही है उसे हम हटा लेते हैं, क्योंकि यदि ये ग्लू हमने नहीं हटाई और इसी के ऊपर दोबारा से ग्लू लगा के हमने फोल्डर चिपका दिया तो फोल्डर बहुत जल्दी दोबारा से हट जाएगा। तो इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखना है, फ्रेम को अच्छी तरह से साफ़ करना है और कोशिश करनी है कि कहीं पे ग्लू ना लगी रहे, क्योंकि मैंने देखा है कि कई बार कुछ लोग ऐसा करते हैं, पुरानी ग्लू लगी होती है और उसी के ऊपर ही दोबारा से फोल्डर चिपका के कस्टमर को दे देते हैं और उसके बाद या तो जो फोल्डर चिपका हुआ होता है वो बहुत ही ऐसा लगता है बिल्कुल घटिया क्वालिटी का है, फोल्डर थोड़ा सा उठा हुआ रहता है और साथ ही साथ फोल्डर के हटने का भी खतरा बना रहता है। तो इसके बाद जो ये डिस्प्ले डिस्प्ले पे भी जो ग्लू लग रही है उसको हम हटाएंगे। इसको हटाने के लिए हम किसी चिमटी वगैरह किसी मतलब टूल का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हमारे नाखून से इसको हटाने की कोशिश करेंगे जितनी भी ग्लू हटती है, क्योंकि डिस्प्ले पे भी यदि ग्लू लगी रह गई तो ये देखिए ये ग्लू जैसे हट रही है, थोड़े टाइम बाद ऐसे ही फोल्डर भी हट जाएगा। इसलिए कोशिश करनी डिस्प्ले को भी जितना अच्छा साफ़ कर सकते हैं अच्छे से उसे साफ़ कर लीजिए। सब तरफ से डिस्प्ले को साफ़ कर लेते हैं। और यहाँ पे कई बार इसकी ये जाली भी चिपक के आ जाती है डिस्प्ले पे, तो इसके लिए आप क्या करें, ये जाली जो है इसको भी आप एक बार साफ़ करेंगे। और जाली को साफ़ करने के लिए आप क्या करेंगे, ये स्पीकर की जाली यहाँ पर लगी होती है, तो इस जाली को आप किसी सरफेस पे टिका के साफ़ करें, क्योंकि यदि आपने इसको हाथ में लेके साफ़ करा तो ये बहुत ही नाजुक होती है और ये मुड़ जाएगी और टूट जाएगी। इसलिए बेहतर ये है कि इसको किसी सरफेस पे टिका के और फिर ही साफ़ करें। अब जहाँ जाली लगती है उसके दोनों तरफ हम थोड़ी सी ग्लू लगा देंगे और हल्की सी इसके सेंटर में जाली टिकाने की जगह बनी होती है, वहाँ पे लगा देंगे। और इसके बाद फिर हम जाली को चिपकाते हैं, क्योंकि हमने ये जाली बिना चिपकाए इस पर टिका दी, हो सकता है ये टिक तो जाएगी लेकिन थोड़े टाइम बाद ये बाहर आ जाएगी। तो अच्छा ये जाली को भी चिपका दें। थोड़ा सा निकालते समय हो सकता है इस जाली का भी बैलेंस थोड़ा सा ख़राब हो जाए, तो इसलिए इसको कुछ सेकंड के लिए दोनों तरफ से दबा के रखें, जिससे ये अच्छे से चिपक जाए। एक्स्ट्रा जो भी ग्लू है इसको हम हटा देते हैं और इसको प्रेस करके अच्छे से चिपका देते हैं। अब हम फ्रेम में चारों तरफ ग्लू लगाएंगे। ये जो प्रॉक्सिमिटी सेंसर वाला हिस्सा होता है इस, इस जगह पे हम नहीं लगाएंगे, क्योंकि कई बार ऐसा होता है फ्रेम में जब डिस्प्ले लगाते हैं और दबाव पड़ता है तो ग्लू आगे की तरफ निकल आती है। तो उस हिस्से को छोड़ के हम फ्रेम में चारों तरफ ग्लू लगाएंगे। बहुत ज़्यादा ग्लू नहीं लगाएंगे, हल्की हल्की सी लगाएंगे, क्योंकि यदि आपका फ्रेम साफ़ है और डिस्प्ले भी साफ़ सुथरी है तो इतनी ग्लू में आपकी डिस्प्ले अच्छे से चिपक जाएगी और डिस्प्ले के चारों तरफ भी ज़्यादा ग्लू नहीं फैलेगी।
देखो, जैसे इसमें डिस्प्ले लगा रहे हैं, यही तरीका सभी मोबाइलों में सेम सेम ही रहता है। बट ये कि हाँ कुछ मोबाइलों को खोलने का तरीका थोड़ा सा अलग हो जाता है। तो कैमरे की साइड में भी हम थोड़ा हल्की ग्लू लगाएँगे। और Realme eight S five G, nine five G इनके तरीके बिल्कुल सेम है, इनके फोल्डर भी सेम है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया, एट एस फाइव जी की का जो बैक पैनल है, उसमें ऐसी कोई परेशानी वाली बात नहीं है। वो ईज़िली हट भी जाता है, ना उसका पेंट ख़राब होता है और वो आसानी से ब्रेक भी नहीं होता। तो अब जो ये डिस्प्ले डिस्प्ले के चारों कोनों पे भी हम हल्के हल्के सी ग्लू लगा लेते हैं। अब हम डिस्प्ले को फ्रेम में लगाएंगे। ये देखिए पत्ता पीछे से चिपका हुआ है। अगर ये चिपका हुआ नहीं होता, क्योंकि कई जो लोकल डिस्प्ले लगाते हैं वो लोग इस पत्ते को नहीं चिपकाते, तो उस समय तो ये बाहर से ही डिस्प्ले चिपक जाती है। अब ऐसी कंडीशन में अगर इसको डिस्प्ले को खींचते तो हो सकता है डिस्प्ले ख़राब हो जाती है। तो अब ये डिस्प्ले लगाने के बाद हम इसको चारों तरफ से थोड़ा थोड़ा दबा देंगे। और जितनी भी एक्स्ट्रा ग्लू अब हमें नज़र आएगी दबाने के बाद, उसे हम अपने हाथ से क्लीन कर देंगे। धीरे धीरे एक दो बार सब तरफ से दबा दीजिए। और ये ग्लू अभी आपने हाथों हाथ साफ़ कर दी तो अच्छे से साफ़ हो जाएगी। बाद में जब ये हार्ड हो गई तो फिर थोड़ा इसको हटाना मुश्किल हो जाता है। और ये जो साइडों में ग्लू निकलती है, ये मैंने किसी कपड़े से भी हटाने की कोशिश की थी, लेकिन उतनी अच्छी क्लीन नहीं हो पाती। तो चलिए, हमने ये डिस्प्ले को सूखने के लिए छोड़ दिया था। अब हम इसका जो डिस्प्ले का कनेक्टर है उसको लगाएंगे।
इस तरफ़ हमने डिस्प्ले चिपकाने के लिए टेप लगा रखी थी, उसको हम हटा देंगे। और बैटरी के नीचे जो पन्नी थी उसको दोबारा सही तरीके से लगाएँगे। देखिए, चाहिए चीज़ छोटी सी है डिस्प्ले के नीचे फ्रेम में जो ये पन्नी लगी रहती है, लेकिन इसे हमने गंदे ढंग से लगाया तो थोड़ी सही बात नहीं है, क्योंकि ये चीज़ भी कई बार कस्टमर आपके पास में बैठा हो और वो देखता है तो उसे भी हो सकता है ये अच्छा नहीं लगे कि आप इसकी पन्नी को हटा के फेंक दें या गंदे तरीके से लगाएँ। अब इसके फिंगरप्रिंट का जो सेंसर है उसका कनेक्टर हम लगा देते हैं और ध्यान से ये पत्ता जो इसका है वो टेढ़ा मेढ़ा ना हो और इसका फ्रेम हम ऊपर से प्रेस कर देते हैं। प्रेस करने के बाद अब हम इसके नीचे के पेच लगाएँगे। इसके बाद कैमरा लेंस के नीचे का पेच लगा के हम ये कैमरे का लेंस लगाएँगे और उसके पेच कस देंगे। सॉरी, कैमरे के लेंस का ग्लास है ये। तो उसका ग्लास लगाने के बाद और बैक पैनल के फ्रेम लगाने के बाद जो अभी एक्स्ट्रा ग्लू लगी हुई है अब हम उसको हटा देंगे, क्योंकि अगर हमने ये ग्लू नहीं हटाई तो फिर वही बात है कि बैक पैनल भी हटने का डर रहेगा, वो ढंग से नहीं चिपकेगा। तो बैक पैनल पे भी हमने चारों तरफ अंदर की साइड में ग्लू लगा के और इसको चिपकाने के लिए रख दिया है। तो अब आप ये बैक पैनल की हर कंडीशन भी देख रहे होंगे, हालांकि ये मुझे भी अच्छी नहीं लग रही, लेकिन क्या करें, हमारा तो बनाया हुआ नहीं है ना, इसलिए आप भी जब भी ये कस्टमर का अगर ये वाला सेट खोलें तो उसको पहले ही बोल दें कि भैया आपका बैक पैनल ख़राब हो सकता है, जिससे बाद की झिकझिकबाजी ना हो। और अब मैंने इसे चिपका के इसको टेप से चिप चिपका दे दें।
टेप से चिपकाने में क्या है है कि बैक पैनल और डिस्प्ले दोनों थोड़ा अच्छे से चिपक जाते हैं और उनके ऊपर दबाव भी सही बन जाता है। रबर बैंड से हो सकता है कई बार किसी साइड से थोड़ा बहुत उठा हुआ रह जाए। और मेरा जो ये वीडियो अपलोड करने का मेन कारण था वो यही था कि इसके बैक पैनल की कंडीशन मैं आपको दिखा सकूँ। तो हमने सेट ऑन कर लिया है और इसे चेक भी कर लिया है। तो अब इसे हम दो तीन घंटे के लिए सूखने के लिए छोड़ देंगे। Okay, bye bye friends.